Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ आलू का पराठा बहुत ही सिंपल तरीके से। इसके लिए सबसे पहले मैं डो तैयार करती हूँ। दो कटोरी मैंने आटा लिया है, उसमें मैं आधा चम्मच से थोड़ा कम नमक डाल रही हूँ। गूंदने के लिए मैंने हल्का गर्म पानी लिया। खास करके विंटर में अगर आप हल्का गर्म पानी से डो तैयार करें तो वो बहुत ही सॉफ्ट तैयार होते हैं। इस तरह से मैंने डो तैयार कर लिया। अब मैं इसमें 10 मिनट रेस्ट के लिए रखती हूँ। आलूओं को मैंने उबाल लिया है, इसे मैं रखती हूँ ठंडा होने के लिए। मसालों में मैंने करीब 10 कली लहसुन, आठ हरी मिर्च, थोड़ा सा धनिया पत्ता लिया। इसे मैंने दरदरा पीस लेना। आलू हमारे ठंडे हो गए हैं, मैंने इन्हें मैश कर लिया है। और ये जो मसाला मैंने दरदरा सा पीसा है उसे डाल दिया है। एक प्याज मैंने चॉप्ड करके रखा था उसे भी डाल दिया। वन फोर्थ स्पून मैं लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ और आधा चम्मच फुल नमक। तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा ज़्यादा या थोड़ा कम कर सकती हैं। इन मसालों के साथ आलूओं को अच्छी तरह से मिक्स कर देना। ये देखिए मैंने मसालों के साथ आलूओं को अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। फीलिंग के लिए हमारी आलू तैयार है। अब मैं बनाना शुरू करती हूँ। लोई मैंने मीडियम साइज़ की ली है। आपने छोटा बनाना है तो थोड़ा छोटा कर दें या बड़ी पूड़ी बनानी है तो और बड़ी लोई ले सकते हैं। आ, इसे मैं पूड़ी के जितना बेल लूँगी। ये देखिए इसे मैं बेल रही हूँ। पूरी जितना बड़ा मैंने बेल लिया है और जितना बड़ा मैंने आटे की लोई ली थी उससे थोड़ा बड़ा मैंने आलू लिया है कि आलू के पराठे में अच्छी तरह से आलू भरे हों तब ज़्यादा मज़ा आता है खाने में। ये देखिए बीच में मैंने आलू को गोल करके रख लिया है और किनारे से आटे को मैं इस तरह से लपेट लपेट के फोल्ड कर रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से पैक हो जाए। बेलने में या सिकने में कहीं से आलू हमारे निकले नहीं। यहाँ से आप चाहें तो एक्स्ट्रा आटा निकाल के हटा दें या इसी में मेकअप कर दें। जितना हो सके हाथों से आप इसे बड़ा कर लें, हथेली पे रख के या चौका पे रख के। ये देखिए करीब फिफ्टी परसेंट मैंने इसे बड़ा कर लिया। इससे क्या होता है, आलू एक बराबर से पूरे पराठे में फैल जाएँगे। फिर हल्के हाथों से इसे बेल लेना। ये देखिए सिकने के लिए मैंने पैन में डाल दिया है, आंच को मैंने मीडियम रखा है। मैं इसे सरसों तेल में बना रही हूँ, आप चाहें तो रिफाइन ऑयल, घी या बटर में भी इसे सेंक सकती हैं। इसी तरह से दूसरे तरफ से भी मैं ऑयलिंग कर रही हूँ और इसे पलट के दोनों तरफ से सेक लेना। ये देखिए एक तरफ से थोड़ी सी गैस निकल रहे हैं तो उधर से दबा के और दूसरी तरफ से उस पर प्रेशर बना के ये देखिए पराठे हमारे फूल रहे हैं। ये देखिए कितना क्रिस्पी पराठा हमारा सिक के तैयार हो गया।
इसी तरह से मैं दूसरा पराठा भी बना के दिखा रही हूँ। इसे भी मैं, इसे मैं हाथ में लेके फीलिंग डाल रही हूँ। इसमें हाथ में लेके ये जो पूरी इतना बड़ा मैंने आटा बेला था, इसे बीच से दबाव बना के यूँ कटोरी के जैसा घुमा घुमा के और इसके किनारे को इस तरह से पैक कर देना। यहाँ पर से भी चाहें तो एक्स्ट्रा आटा हटा लें या फिर इसी में इसे मेकअप कर दें। और जितना हो सके इसे चौका पे हाथों से बड़ा कर लें। इसे आलू एक बराबर से पूरे पराठे में फैल जाएँगे। हल्के हाथों से फिर इसे फिर इसे बड़ा कर लेना। ये देखिए दूसरा पराठा भी हमारा तैयार हो गया है। विंटर के मौसम में सरसों का तेल हेल्थ के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और आलू का पराठा तो जिस भी ऑयल में बनाएँ बहुत टेस्टी लगते हैं। इस तरह से मैं दोनों तरफ़ से ऑयलिंग करके क्रिस्पी सा सेंक लेना है। थोड़ा सा ध्यान दें तो आपके सभी पराठे फूल जाएँगे। ये देखिए कितनी अच्छी तरह से मेरे पराठे फूल गए हैं। अगर आपका आलू का पराठा फूल रहा है तो समझ जाइए आपने जितनी तैयारियाँ की हैं सब परफेक्ट जा रही हैं और आपने परफेक्ट आलू का पराठा बना लिया। इसी तरह से मैं सभी पराठों को बना रही हूँ। बस थोड़ा संभाल के इसे बेलना होता है और मेन फीलिंग इसकी अच्छे से करनी होती है ताकि आलू एक बराबर से पूरे पराठे में फैल जाए। ये देखिए मेरे सभी पराठे करीब करीब फूल रहे हैं। इसे आप सॉस के साथ, चाय के साथ या फिर मीठी दही के साथ इंजॉय करें। ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। विंटर का मौसम हो और घर में आलू का पराठा नहीं बने, ऐसा हो नहीं सकता। ये देखिए सभी पराठे कितनी अच्छी तरह से फूल रहे हैं। इसी तरह से सभी पराठों को मैं बना रही हूँ। ये सर्व करते समय ऊपर से घी या बटर डाल दें तो ये और भी टेस्टी हो जाते हैं। हमारी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।